ये यान दिख रहा है चंद्रयान, और ये विक्रम लैंडर जैसे जैसे लैंडिंग की तरफ जा रहा है वैसे वैसे आपको चंद्रमा की तरफ पहुंचने वाले। तो चलिए वीडियो आप साथ में देखते रहिए। अब मैं आपको हमारे अगले पड़ाव की तरफ लेकर जाऊंगा और जो एक्सपर्ट है मैं उनको भी अपील करता हूं कि जो बताना चाहते, जरा उसके पहले मैं फुल स्क्रीन में मेरे पीछे क्या चल रहा है दिखाइए, ताकि दर्शकों को हम ये क्यों कह रहे हैं इसकी क्लैरिटी आनी चाहिए। ये चंद्रमा पर भगवा, इसकी बात हम आज कर रहे हैं और हमारे साथ जो अतिथि जुड़ रहे हैं मैं स्वागत करता हूं गेस्ट पैनल का, और जैसे आवश्यकता होगी इनको मैं कोट करने के लिए यहाँ पर रखा हूं। हमारे विशेषज्ञ उसको बताएंगे और हम उसको आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। मैं स्वागत करता हूं आज के पूरे गेस्ट पैनल का। हमारे साथ जुड़े हुए हैं Pandit Mahender Pal Arya जी, पूर्व में मेरठ के शहर काजी रह चुके हैं, मुस्लिम थे, अब सनातनी बने हैं। आपका स्वागत है Mahendra Pal Arya जी। और हमारे साथ असगर अली जी जुड़े हैं जो कि इस्लाम के जानकार हैं, आपका स्वागत है। और हमारे साथ ईसाईयत के भी दो विशेषज्ञ जुड़े हुए हैं। तकनीकी कारण से अभी मुझे लगता है कि प्रॉपर आवाज उन तक नहीं जा रही होगी। क्या आपको आवाज सुनाई दे रही है? दीपक गामित जी, आपका स्वागत है। क्या नाम में सही उच्चारा है दीपक जी? चलिए Mahendra Pal Arya जी के पास मैं सबसे पहले चलता हूं, या मैं मुझे लगता है कि असगर अली जी से शुरू करते हैं। ऐसा ना हो कि कहे कि मुसलमानों को पहला अवसर नहीं दिया, और इसलिए यही से शुरू करते हैं। बाकी लोगों को बाद में लीजिए जरा, जब वो प्रॉपर कनेक्ट हो जाए। अभी Mahendra Pal Arya जी, मैं और असगर जी को पहले बात कर लेते हैं। असगर जी, यहाँ पर Quran भी रखी है, बाकी पुस्तकें भी रखी हुई है, और आप भी पूरे तैयारी के साथ ही आए होंगे क्योंकि आपके आग्रह के बाद ही इस शो को करने का हमने तय किया है। और हमने ये कहा था कि ये चंद्रमा अपने अपने दृष्टिकोण से आप दावा करिए कि किसका है। मुसलमान कहते कि हमारा है, हिंदू कहता है कि प्रकृति का हर घटक सभी का है। अब आप बताइए कि इस चंद्रग्रहण पर आपकी पहली प्रतिक्रिया मजहबी आधार पर क्या है?
तो मैं आपके चैनल के माध्यम से तमाम दर्शकों को, तमाम हिंदुस्तान वासियों को मुबारकबाद देता हूँ कि हम चंद्रमा के उस स्थान पर पहुंच गए हैं जहां पर दुनिया का आज कोई भी राष्ट्र नहीं पहुंच सका। ये एक गर्व पल है, फख्र का लम्हा है और इसके लिए इतनी मुबारकबाद का मैं हार्दिक एक तरीके से बेहतरीन फीलिंग।
आपका आवाज ठीक से नहीं आ रहा है। चंद्रमा से इतनी अच्छी तस्वीर लैंडर भेज रहा है और आपका आवाज यही की यही अच्छा नहीं आएगा तो कैसे चलेगा? Mahendra Pal Arya जी जरा आप बोलिए कुछ, आपका आवाज भी कम से कम ठीक है कि नहीं चेक कर लेते हैं।
मैं तो मोबाइल से जुड़ा हूँ।
हाँ, एक बार जरा बोलिए आप, ताकि हम आवाज जरा देख सके। हाँ, असगर अली जी आप जरा दोबारा बोलिए।
मैं
मेरी आवाज आ रही है?
हाँ आ रही है।
मेरी हेलो हेलो, मेरी आवाज आ रही है?
हाँ बोलिए आप पहले, फिर मैं Mahendra Pal Arya जी के पास जाऊंगा।
हाँ जी जी जी। पैनल में बैठे हुए सभी लोगों को मेरा नमस्कार, प्रणाम, आदाब और तमाम भारतवासियों को आज कल जो ये हमारा हुआ है, चंद्रमा पर हमारा चंद्रयान 3 उतर गया है, पूरी सेफ्टी से लैंडिंग हो गई है और ये पहला ऐसा उत्कृष्ट कार्य हमारा हुआ है कि जो कभी किसी देश ने नहीं किया। हम चंद्रमा के उस स्थान पर पहुंचे कि जहाँ उत्तरी पटल पर जहाँ आज तक कोई नहीं पहुंचा है। ये फख्र का लम्हा है, गर्व का पल है।
दक्षिण पटल पे, दक्षिण पे हर चीज उल्टी करने की आदत बदल दीजिए। हाँ, दक्षिण पे पहुंचा है। हाँ
हाँ, वही मैं बता रहा हूँ, दक्षिण में जहाँ पहुंचा है उस पोल पर आज तक कोई नहीं पहुंच पाया है। यह हमारे लिए गर्व का पल है। दूसरा मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये चांद पर या सूर्य पर आपने कहा कि ये दोनों किसके हैं। ये सृष्टि पूरी ईश्वर की है, सृष्टि का रचयिता ईश्वर है, एक अकेला ईश्वर है, उसी ने पूरी सृष्टि की रचना की है। एक समय के अनुसार वो गति में अपने चल रहे हैं और जब इनका समय पूरा हो जाएगा तो ये सब खत्म हो जाएंगे। और ऐसा इस सृष्टि पर पहले भी एक बार हो चुका है।
जरा मैं Mahendra Pal Arya जी की बात करूंगा, मुझे लगता है उसी के बाद आप बात सही तरीके से रख पाएंगे।
हेलो,
Mahendra Pal Arya जी, अब आज हम शास्त्रार्थ कर रहे हैं और आपको तो पता है कि सुदर्शन खुल के करता है, चोरी छुपा के हम कुछ करते नहीं है।
जी जी।
तो आपके दृष्टिकोण से इस्लाम का जो दृष्टिकोण है, क्योंकि आपके पास दोनों दृष्टिकोण रखने का अधिकार है, चंद्रमा पर इस्लाम के दृष्टिकोण से आप सहमत हैं या असहमत हैं? आपका आवाज नहीं आ रहा है Mahendra Pal Arya जी, आवाज नहीं आ रहा।
भाई असगर साहब ने जो बोला है
हाँ आप बोलिए, और आप थोड़ा स्क्रीन में देख के बोलेंगे तो अच्छा रहेगा, कैमरे में देख।
स्क्रीन में दिखाई नहीं दे रहा।
हाँ बोलिए, हम आपको देख रहे हैं, बोलिए।
अच्छा, भाई असगर साहब ने जो बोला है वो इस्लाम के विरुद्ध बोला है, क्योंकि इस्लाम ने तो माना ही नहीं चांद में जाने का। यानी जब राकेश शर्मा 54 में प्रथम बार गए थे तो इस्लाम वालों ने उसको मना किया था और डिनाई किया था। ये कह रहे हैं कि आज भारत का गौरव है। भाई भारत का गौरव है कम माना है चांद, जिस चांद को ये टुकड़ा मान रहे हैं, जिस चांद को ये टुकड़ा मान रहे हैं, चांद टुकड़ा किया, हजरत मोहम्मद साहब ने उंगली के इशारा से टुकड़ा किया, और इसमें बुखारी शरीफ हदीस में भी मौजूद है और Quran में भी मौजूद है। वअन्न अस्साअता अंशक्कुल कमर, Quran खुद कह रहा है कि चांद फट जाएंगे।
आवाज नहीं आ रही, बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रही सुरेश जी।
अब बुखारी शरीफ हदीस में आया है कि चांद तो टुकड़े हुए, जैसे वही गाना गाया जाता रहा, दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहाँ गिरे कोई वहां गिरे। तो बुखारी शरीफ हदीस में भी ये बताया गया है ये चांद का टुकड़ा हुआ, कोई यहाँ गिरा कोई वहां गिरा, कोई इस पहाड़ में गिरा कोई उस पहाड़ में गिरा। ये मैं ये बैठा हूं। तो चांद है क्या, इस्लाम वालों ने तो क्लियर नहीं किया।
हेलो हेलो
चांद में जाना संभव नहीं है ये मानते हैं, फिर चांद में जाना भारत की सफलता है ये क्यों और कैसे बता रहे हैं?
हेलो,
इस्लाम की मान्यता क्या है, इस्लाम की रो से, इस्लाम की रोशनी से बोले ना हम।
सुरेश जी आवाज नहीं आ रही है।
अगर इस्लाम की रोशनी में बोलेंगे तभी बात बनेगी कि इस्लाम की मान्यता क्या है। क्या इस्लाम ने कभी माना है कि हाँ चांद में कोई जा सकता है या जाना संभव है? ये सूरा कमर बुखारी शरीफ हदीस में भी आया है, हदीस नंबर 3289।
एक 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 पे लेते हैं ना, एक एक पे लेते हैं, क्योंकि उनको भी बोलने का अवसर मिलना चाहिए। तो हमारे साथ जो गेस्ट पैनल है उनको ले लीजिए ताकि हम जरा उनकी प्रतिक्रिया ले सके।
सुरेश जी बिल्कुल भी आवाज नहीं, महाराज ने क्या कहा है?
हाँ, मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने कहा है कि Quran में सूरह 54 आयत 1 में कहा गया है कि मोहम्मद साहब ने उंगली से चांद के दो टुकड़े किए थे और वो एक इधर गिरा था एक उधर गिरा था।
हाँ हाँ जी,
इस पर आपका क्या कहना है?
हेलो
हाँ,
जी, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ,
मोहम्मद साहब ने चांद के दो टुकड़े किए थे, ऐसा वो Quran को कोट करके कह रहे हैं, आपका क्या कहना है?
नहीं ये सत्य वचन कह रहे हैं प्रभु। और दूसरी चीज ये कि इस तरह की घटना जब आकाश में हुई तो इसको हिंदुस्तान के अंदर भी एक राजा, उन्होंने अपनी आंखों से इसको देखा था और ये इतिहास की बातें हैं और इतना पुराना इतिहास नहीं है, अपने आधुनिक इतिहास, ये तो पहले लोग इसको पढ़ चुके हैं।
हाँ हाँ,
इस पे हमारा कोई विवाद नहीं है, इस चीज पे हमारा विवाद नहीं है। आज हम बात कर रहे हैं चंद्रमा की, तो चंद्रमा पर पहुंचने के लिए
मतलब आप कह रहे हैं कि चांद के दो टुकड़े किए थे, आप कह रहे हैं चांद ने चांद के दो टुकड़े किए थे, ऐसा जो Quran में लिखा है उस पर आप आज भी कायम हैं?
मेरा इस पे बिल्कुल 100% ईमान है इस बात पर कि ऐसी घटना दुनिया में हुई है कि चांद दूर दूर हुआ है और फिर वापस मिला है,
कायम है। मराठी में, ये हिंदी में समझाइए। हाँ, अच्छा, दो टुकड़े हुए, एक पहाड़ के इधर गिरा, एक पहाड़ के उधर गिरा, बाद में किसने मिलवाया?
चांद दूर वापस मिला। नहीं नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, दो टुकड़े हुए, दूर दूर हुए और वापस एक जगह गए, और ये चीजें खुल जाएंगी। अभी हम चांद तक पहुंच गए हैं, अभी खुल जाएंगी।
अच्छा, मतलब आपका क्या, तो अभी जिस चांद पर ये लैंडर गया है हमारा, ये वही चांद था?
बिल्कुल वही चांद है।
अच्छा
मैंने ये कहा कि ये टुकड़े होके वापस जुड़े हैं। Quran में ये नहीं है कि टुकड़े हो गए तो एक इधर चला गया, एक उधर चला गया।
अच्छा अच्छा, Mahendra Pal Arya जी, जरा आप थोड़ा रिस्पॉन्ड करिए इनको।
Quran में यह है कि उंगली के इशारे से जब दो टुकड़े हुए, दोनों दूर दूर हुए।
इनसे ये सवाल है कि चांद दो टुकड़े हुए कि हजरत मोहम्मद साहब ने चांद के पास जाकर के दो टुकड़ा किया या जमीन में खड़ा खड़ा दो टुकड़ा किया?
हाँ महाराज, ये तो हाथ के उंगली के इशारे से किया, उंगली के इशारे से किया।
Quran कहता है वजुआ शम्स वल कमर, और सूर्य चंद्रमा इकट्ठे कर दिए जाएंगे।
ऐसे कई चमत्कार कई किताबों में
सूर्य और चंद्रमा जब दोनों को एक Quran ही कह रहा है कि ये एक दूसरे को छू नहीं सकता, फिर दोनों को इकट्ठा कर दिए जाएंगे।
कई चमत्कार।
सूरह कमर का पहली आयत है इन कमर, यानी सूरज को टुकड़ा किए, चांद को टुकड़ा किया गया। अब चांद को टुकड़ा किया गया और इस बुखारी शरीफ हदीस में आया है एक टुकड़ा इस पहाड़ में गिरा, एक टुकड़ा उस पहाड़ में गिरा। तो चांद का टुकड़ा करने के लिए वहां कैसे गया? अब ये इसरो वालों ने जो ये सारा खर्चा, कितना अरबों रुपया खर्चा करके तब जा पाए वहां पर, तो वहां पर जाने वाले कौन थे?
नहीं, उनको
वो अकेले गए थे या किसी साधन से गए थे?
नहीं, वो कह रहे जमीन, वो कह रहे,
तो बुर्राकुन नबी में तो आता है एक बुर्राक के ऊपर चढ़ करके गए। अब ऊपर ऑक्सीजन नहीं है, ऊपर जाना कैसा होगा? आज तो इस्लाम की कलाई खुल रही है।
माननीय चौहान साहब, इस्लाम की कलाई खुल रही है कि इस्लाम के झूठा फसाना है, इस्लाम में कोई सत्ता नहीं है। ये इसरो वालों ने चांद में चंद्रयान भेज करके संपूर्ण दुनिया वालों को ही दिखा दिया।
एक मिनट आप रुकिए, मैं आपके पास आता हूं, उनको भी बात रखने का अवसर देते। एक मिनट Mahendra Pal Arya जी आपके पास आता हूं, तब तक आपका थोड़ा आवाज का भी इशू ठीक कर लेंगे।
ये
हाँ असगर जी, अली असगर जी, ये सब कुछ लिखा है जो आप बोल रहे हैं, लिखा हुआ है स्क्रीन पे।
जी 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 मैं आपको बताऊं, सूरह कमर Quran मजीद की 55 नंबर की सूरत है, उसकी पहली आयत महाराज ने यहाँ पर पढ़ी है, इक़्तरबत सातो व इंशक्कल कमर, कि वो घड़ी निकट आने लगी और चांद फट गया, यानी चांद के दो टुकड़े हो गए। वहीं यरो आयतन यारिदु यक़ूलु सहरुम मुस्तमिर, और फिर आगे फरमाया कि यह हाल यह है लोगों का कि ये लोग इसको जादू कहेंगे और फिर भी लोग इसको नहीं मानेंगे। तो ये तो चांद फटा, फटने से मतलब उंगली के इशारे से दूर दूर हुआ और वापस आकर जुड़ गया। अब ये इस तरह के चमत्कार और भी धार्मिक पुस्तकों में मौजूद हैं।
अभी आप अपनी बात करिए, आप अपनी बात करिए।
भाई कोई माने बहुत अच्छी बात, नहीं माने नहीं, कोई मसला नहीं।
मैं नहीं, एक मिनट जरा, मैं अभी जरा हमारे पास दूसरे भी पैनलिस्ट है उनके पास भी जाना है, इनको एक आमने सामने बाद में करेंगे।
जी जी।
हमारे पास ईसाई विद्वान भी जुड़े हुए हैं, मैं जरा उनके पास भी जाना चाहूंगा ताकि वो भी अपना पक्ष रख सके। क्रिश्चियन कॉलर हमारे साथ जो जुड़े हुए दीपक गामित। दीपक जी जरा बताइए कि ये चंद्रयान अभियान और Bible, इसको आप कैसे जोड़ते हैं?
देखिए, मेरी आवाज आ रही है?
बहुत कम आ रही है।
हाँ, तो सबसे पहले तो मैं हमारे इसरो के जो सम्मानीय वैज्ञानिक गण हैं और जो भी,
वो हो गया, हो गया, वो हर व्यक्ति उस पर बोलने की जरूरत नहीं, हो गया, आगे।
हाँ, मैं बधाई देता हूँ।
हाँ।
लेकिन जहां तक Bible की बात है, Bible में लिखा है कि ईश्वर ने सृष्टि की रचना की है, तो जो भी सूर्य है, चंद्रमा है, जो हमें दिखता है अंतरिक्ष में, सभी बातों का रचयिता ईश्वर है, ऐसा Bible बताता है।
Bible के अनुसार चंद्रमा पर जाया नहीं जा सकता, ये कहा गया है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं ऐसा कह रहा हूं कि Bible में ये लिखा है कि ईश्वर ने ये सभी जो है उसकी रचना की है, नहीं जा सकता ऐसा नहीं है।
लेकिन जब आप Bible ये कहता है, एक मिनट, ये ईसा मुस्लिम का मत चला है, अभी क्रिश्चियन की बात हो रही है। हाँ,
जी जी,
मैं आपको ये कह रहा हूं दीपक जी, Quran में लिखा है, मैं आप मेरे पास अब Bible में लिखा है, मैं आपको चाहे तो बस उसका नंबर बता देता हूं। और आप तो पृथ्वी को चपाती जैसा मानते हैं, तो फिर ये परिवलन चक्र लेकर वहां तक कैसा जाएगा? आप चांद को चपाती जैसा मानते हैं कि गोल मानते हैं, कैसा मानते हैं?
नहीं, देखिए, मैं इतना ही आपको बताना चाहता हूं कि चाहे पृथ्वी,
नहीं, इतना ही नहीं चलेगा ना, पूरा बताना पड़ेगा ना।
देखियो
Bible में Quran, Bible में पृथ्वी को चपाती जैसा कहा गया है, गोल नहीं कहा है बॉल की तरह।
देखिए, चाहे पृथ्वी हो या सूर्य हो या चंद्र हो, इसकी रचना ईश्वर के द्वारा की गई है, यह बहुत स्पष्ट है Bible में।
हाँ, नहीं, लेकिन वो गोल है या चपाती जैसी है, आप क्या मानते हैं? आप क्या मानते हैं?
नहीं, मैंने तो जो बताया ना, जो Bible में लिखा है, मैं इतना ही आपको बता सकता हूँ।
मैं आपको ये पूछ रहा हूं कि Bible के अनुसार पृथ्वी गोल है या चपाती जैसी है।
नहीं, ईश्वर की रचना है, इतना लिखा है, वो जो लिखा है मैंने आपको बताया, ईश्वर की रचना है,
मैं आपको पूछ रहा हूं, ये बोल ही नहीं रहे आप, ये तो बोल ही नहीं रहे आप।
वो गोल हो।
Mahendra Pal Arya जी कुछ बात करेंगे आप इनसे?
नहीं,
दीपक गामित जी Bible को कोट करके बात कर रहे हैं।
Bible मौजूद है
हाँ हाँ, जरा दोनों को लीजिए सामने जरा, दीपक गावित जी और Mahendra Pal Arya जी को।
हमारे पास, एक Bible मौजूद है। मैं इन ईसाई साहिबानों से ये पूछना चाहूंगा कि सृष्टि की रचना की परमात्मा ने, और जो Bible के माध्यम से उन्होंने देखा, असल में ये बेचारे हिंदू से ही ईसाई बने हैं ना, ये हिंदू से ईसाई बने हैं,
हाँ, गावित। हम्म हम्म
ये ईसाई नहीं है, ये हिंदू से ईसाई बने हैं, इसलिए इनको Bible के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है।
हम्म हम्म
किसी वस्तु को बनाने के लिए क्या उपकरण चाहिए?
हम्म हम्म
बिना उपकरण का कोई भी सामान बनाया जाना संभव होगा क्या?
हम्म
बिना उपकरण के कोई भी सामान बनाया जाना संभव क्या होगा, कैसे होगा?
देखिए,
हम्म
जैसे यहाँ पर भी देखिए, आपका चैनल और हम लोग, आप हैं, हम हैं और हमारा चैनल है, ये तीनों में से एक को हटाइए, देखिए काम नहीं चलेगा। ये देखिए, ये इनका धर्मशास्त्र और परमात्मा की असीम अनुकंपा है।
हम्म
जैसा Quran का अध्ययन किया हूं, ऐसा Bible का भी अध्ययन किया हूं, ऐसा ही वेद का भी अध्ययन किया हूं।
हम्म
इसलिए ये Bible की बातें जो हैं ये भी कपोल कल्पित बातें हैं, जैसे कि Quran की। जैसा Quran में ही यही बताया ना, इक़्तरबस-साअति वंशक्कुल कमर, ये सूरा कमर का पहली आयत है। यहाँ पर अल्लाह बता रहे हैं कि अल्लाह की निशानी में से निशानी है, अब चांद फट जाएगा, चांद फटने वाला है।
आपके सामने Bible वाले हैं, आपके सामने Bible वाले हैं, Bible वालों की बात करिए।
हाँ, तो Bible में भी तो वही बातें हैं, Bible और Quran तो मिलता जुलता सौदा है।
देख देख,
ये Bible वाले कहाँ बता पा रहे हैं कि चांद को किस तरीके से बनाया है, कैसे बनाया है,
नहीं नहीं, Bible में लिखा है ना।
रचना करने में क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, ये कहाँ बता पा रहे हैं।
हेलो, अरे अरे
ये तो ये Bible की जो मान्यता है, Quran की वही मान्यता है। Quran तो Bible को कॉपी किया है, वो आदम से बनाया है, आदम को मिट्टी से बनाया, फिर आदम के बायां पसली के हड्डी से उसके जोड़ी को बनाया।
नहीं नहीं,
ये मान्यता तो Quran की भी है, ये मान्यता Bible की है। और Bible में पहले माना है, Quran में बाद में माना है। तो ये Quran तो
देखिए मैं इनका जवाब देना चाहूंगा। हेलो, मेरी आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है?
अरे भाई आ रही है, बोलिए।
हाँ हाँ, मैं इनका जवाब देना चाहूंगा।
हाँ,
देखिए, आपने मुझे पूछा है कि Bible में क्या लिखा है, Bible इसके बारे में क्या बताती है। मैं आपको बहुत स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं कि ईश्वर ने शब्द के द्वारा ये सभी सृष्टि की रचना की है, ये लिखा है Bible में। जो Bible में लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूं कि ईश्वर ने अपने शब्दों के द्वारा पूरी सृष्टि की रचना की है, ऐसा लिखा है। अगर आप मुझे Bible का पूछेंगे, Bible का पॉइंट ऑफ व्यू पूछेंगे तो यही इसका उत्तर रहेगा। और ये बता रहे हैं कि हम हिंदू से क्रिश्चियन बने हैं, इसलिए हमें कुछ Bible का पता नहीं है, तो ये आप गलत बात बता रहे हैं।
मैं इसका प्रमाण दे रहा हूँ।
ईश्वर ने नहीं, Bible के अनुसार ईश्वर ने अपने शब्दों के द्वारा पूरी सृष्टि की रचना की है, ऐसा Bible बताता है। ये मैं आपको कहना चाहता हूं।
हाँ, मैं वही बोल रहा हूँ कि ये झूठ है। शब्दों से सृष्टि की रचना किया जाना संभव नहीं है। इसमें उत्पत्ति विषय में क्या लिखा है? आदि सृष्टि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, और पृथ्वी बेडोल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था। अब जल के ऊपर अंधेरा होता है कि जल के नीचे अंधेरा होता है, ये यहोवा को मालूम नहीं, ना हुलुलुया को मालूम है और ना Bible के मानने वालों को मालूम है। ये हल्लेलुया कुछ नहीं जानता है। ये शब्दों से सृष्टि की रचना है, शब्दों से सृष्टि की रचना होती है।
सृष्टि की रचना करने के लिए कौन कौन उपकरण चाहिए?
देखिए आप
तीन कारण के बगैर सृष्टि की रचना नहीं होगी। तथा परमेश्वर ने आत्मा के जल के ऊपर मंडरा रहा था। अब देखिए, परमात्मा का आत्मा जल के ऊपर मंडरा रहा था। अच्छा, देखा किसने था? बिना देखे लिख दिया, परमात्मा का आत्मा जल के ऊपर मंडरा रहा था। ये Bible की उत्पत्ति विषय में बता रहा है। आगे देखिए, जब परमेश्वर ने कहा उजियाला हो जाओ तो उजियाला हो गया।
देखिए
ये शब्द से रचना जो ये बोल रहे हैं ना, ये इस तरीके से है, ये उजियाला हो जा तो उजियाला हो गया।
हाँ ये
और परमेश्वर ने उजियाला को देखा, अच्छा लगा, और परमेश्वर ने उजियाला को अंधेरा से अलग किया। अच्छा, परमेश्वर ने उजियाला को अंधेरे से अलग किया। अगर अंधेरे में आप एक मोमबत्ती जलाएंगे, उजाला करेंगे, अंधेरा अपने आप दूर होगा या उसको दूर करना पड़ेगा?
देखिए, ये आपके विचार हो सकते हैं, आप अपना विचार रखने के लिए स्वतंत्र है, लेकिन जो Bible में लिखा है वो मैं आप
भाई मेरा, मैं जो Bible में लिखा वही तो Bible पढ़ के सुना रहा हूं आपको, वही तो धर्मशास्त्र से पढ़ करके सुना रहा हूं आपको।
हाँ तो वो जो हाँ वो तो मैंने भी पढ़ा है ना, मैंने भी पढ़ा है, और जो लिखा है वही मैं आपको बता रहा हूँ।
हाँ, तो वही ये कैसा संभव होगा कि उजाला को अंधेरे से अलग किया, उजाला को अंधेरे से अलग करना ये कैसा संभव होगा?
देखिए उसमें मानना मानना नहीं मानना ये आपके ऊपर है। नहीं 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 नहीं, देखिए मैं आपको जवाब देना चाहता हूँ। ये Bible के जो वचन है उसमें मानना नहीं मानना ये आपके ऊपर डिपेंड है, आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा है।
अरे मेरे भाई, इंसान होने के कारण दिमाग तो रखोगे, भेजा तो रखोगे, भेजा में ताला डालकर मानोगे क्या?
लेकिन मेरा विश्वास है, मेरा विश्वास है, मेरा विश्वास है, और जो भी Bible में और Bible के परमेश्वर में विश्वास करता है वो उसमें मानता है कि ईश्वर ने सारी सृष्टि की रचना की है।
जिस परमेश्वर का आत्मा मंडराता हो, जिस परमेश्वर का आत्मा मंडरा हो, वो परमात्मा क्या दुनिया की सृष्टि की रचना करेंगे?
ये हमारी आस्था है। नहीं, ये हमारी आस्था है। आप अगर उसे नहीं मानते हैं तो वो आपका प्रश्न है। नहीं नहीं, अगर आप नहीं मानते हैं ये आपका प्रश्न है, आपको कोई फोर्स नहीं करता है।
अरे हमारा क्यों प्रश्न है, ये तो Bible का कहना है, Bible का कथन है, उसी Bible से ही मैं बोल रहा हूँ।
लेकिन हमारी आस्था है, Bible में हमारी आस्था है और Bible के परमेश्वर में हमारी आस्था है, और उसमें जो लिखा है उसमें हम 100% मानते हैं।
वही तो मैं माना भाई, आप मानते हैं, हमें भी जरा मनवा दीजिए ना, दिमाग चला करके हमें भी मनवा दीजिए ना, ये मानने लायक है क्या?
क्योंकि हम नहीं नहीं, हम ईश्वर में मानने वाले लोग हैं।
इस तरीके से अंधविश्वास को बढ़ावा दिया है।
हेलो, हम ईश्वर में मानने वाले लोग हैं, आस्तिक लोग हैं, हम नास्तिक लोग नहीं हैं। हम ईश्वर में मानते हैं और Bible में जो लिखा है उसको मानते हैं, इसीलिए तो हम क्रिश्चियन हैं, हम
अरे भाई,
अरे भाई आप एक मिनट एक
Bible में मानते हैं।
क्रिश्चियन है तो दिमाग से मानेंगे या बुद्धि पे
मिनट एक मिनट, अभी जरा सबको लीजिए,
और आप अगर
ताला डाल करके मानेंगे?
सबको लीजिए, सबको लीजिए।
मुझे Bible,
ऐसा है, जो ईसाई प्रतिनिधि है, मैंने आपको पूरा समय दिया अपनी बात रखने का। आप केवल मानने की बात करें, जानने की बात नहीं करें। ध्यान रखना दीपक गामित जी, आप मानने की बात करें, हम होने की बात करें। सबूत है, मानने लायक बात आप बताए ना।
जो मानने लायक बात ना हो उसे क्यों माने?
आप ये स्वीकार करिए कि हमारे इसमें नहीं है, हो सकता है हम अपडेट कर लेंगे अगर वो छूट देता है तो।
नहीं नहीं, मैंने तो बताया ना, Bible यही बताती है कि ईश्वर ने सृष्टि की रचना की है, बहुत क्लियर कट है और हमारी आस्था है और हम उसमें मानते हैं।
हम्म हम्म
उसमें क्या है, हमारी आस्था है Bible में, Bible के ईश्वर में, और पूरी सृष्टि की रचना की है ईश्वर ने।
नहीं, सृष्टि की रचना की कैसे की, उसकी कैसे की सृष्टि की रचना, वो तो भी तो बताना पड़ेगा ना।
चलिए दीपक जी थोड़ी तैयारी करिए, मैं आपके पास दोबारा आता हूं, आप थोड़ी तैयारी करिए।
यही तो सृष्टि की रचना की। ये देखिए, ये सृष्टि की रचना की, ये Bible के उत्पत्ति विषय से ही
केवल हम मानते हैं का कोई मतलब नहीं है, हम मानते हैं का कोई मतलब नहीं है।
नहीं नहीं, देखिए
मैं पढ़ के सुनाया हूं।
अच्छा, हमारे साथ एक दूसरा क्रिश्चियन कॉलर है, जरा वो भी इस पर कुछ बोल पाते हैं क्या?
देखिए।
हाँ, एस कुमार जावलिन जी, हाँ बोलिए।
सभी को जो पैनल में नमस्कार और सभी देशवासियों के बधाई हो चंद्रयान 3 के लिए।
हाँ
और मेरा जवाब इनका है, जो ये पूर्व में मुस्लिम Mahendra Pal Arya जी है, तो बहुत सारी बातें, इतनी झूठी बातें बोल रहे हैं Bible के बारे में।
हाँ हाँ,
अब बिल्कुल इनकी बातें एक भी Bible से मैच कर ही नहीं रही है।
तो आप सच बोलिए ना, आप सच्चाई बताइए, वो झूठ बोल रहे तो आप सच्चाई बताइए।
और मैं बताता हूँ सच्चाई आपको, मैं बताता हूँ सच्चाई आपको।
हाँ बताइए, बोलिए।
देखिए क्या है, उत्पत्ति के पुस्तक में Bible में लिखा कि परमेश्वर ने एक दो बड़ी ज्योतियां बनाई, एक सूर्य और एक चंद्रमा। ठीक है, Bible में उत्पत्ति के पुस्तक में लिखा हुआ है।
कब लिखा, कब बनाई? हाँ कब बनाई, कौन से वर्ष में बनाई?
अरे ये आप कैसे जान सकते हैं भाई?
भाई आप बताइए ना, हम आपको नहीं पूछेंगे तो किसको पूछेंगे?
हमारे जो लेखक उस समय के थे, महान सबसे बड़ा भविष्यवक्ता मूसा नबी के, जो मूसा भविष्यवक्ता थे, उनके ऊपर इस बात को प्रकट किया।
इसी Bible में सूर्य को चौथा दिन में बनाया। ये मूर्ख बना रहा है दुनिया को।
हाँ
और आप कैसे कह सकते हैं?
सूर्य को
वो तो हजारों साल
दोनों को लीजिए।
चौथा दिन में बनाया Bible में।
पहले की बात है। और दूसरी बात, इनका जवाब देने दीजिए। ये जो बातें कर रहे हैं कि Bible कपोल कल्पित है, कहीं नहीं है। इनका धर्म ग्रंथ हो सकता है कपोल कल्पित, Bible नहीं है। कहीं आप दिखा दीजिए।
अरे आप बताइए ना,
अशोक चौहान जी,
ये तो पढ़ के ही सुना
आप अपना साबित करिए ना।
आपका जवाब एक सवाल आपका है।
रहा हूं भाई,
आपने कहा कि Bible कहती है, आपने कहा था कि Bible कहती है कि पृथ्वी चपटी है, आपने कहा था।
मैं तो ये तो उत्पत्ति विषय को पढ़ के ही सुना रहा हूं।
लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि Bible में साफ साफ लिखा है कि पृथ्वी गोल है और पानी के ऊपर है, जो कि आपके वैज्ञानिक अब जाके पता पाए हैं। और हजारों साल पहले Bible में ये बात दर्ज है। आप भजन संहिता उठा के पढ़ लीजिए, आपको उसमें पूरी डिटेल मिल जाएंगी। तो इसलिए आप इस तरीके से आप बेवजह की बातें नहीं बोलिए, बेतुकी की बातें जो मैच ही ना करे। आप तो इल्जाम पे इल्जाम लगा रहे हैं कि मैं ये मसीहत लोग ऐसे हैं। अरे जब चंद्रमा को एक ग्रह के तरीके से परमेश्वर ने बनाया, दो बड़ी ज्योतियां बनाई, एक दिन पर हुकूमत करने के लिए और एक को रात पर हुकूमत करने के लिए, ऐसे Bible बयान करती है। तो रात को चंद्रमा है, उसको तो एक ग्रह बनाया, जैसे आपका हिमालय पर्वत पहाड़ है, उसी प्रकार से एक जो है कि चंद्रमा है। लेकिन आप लोग ने कपोल कल्पित उसमें घुसेड़ दिया, आपने उसमें जान डाल दिया, आप उसमें प्राण डाल दिया, आप उसको क्या क्या बना दिए चंद्रमा को।
अच्छा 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 अच्छा,
आज देखिए आप खुद झूठे हो रहे हैं, आप उस ग्रह पे खुद जा रहे हैं और जाके देख रहे हो ये तो कोई ऐसा कुछ है नहीं जिसके अंदर जान है, प्राण है।
वो तो एक मट्टी का, वहां पर मट्टी लेके आ रहे, वहां पर तमाम प्रकार के तत्व हैं जो वहां पड़े हुए हैं,
इनमें भी प्राण नहीं है ना Bible के अंदर।
बहुत सारे तत्व आपको वहां पर मिलेंगे चंद्रमा पर।
हाँ, तो एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट सर, आप पूरे पैनल को लीजिए।
तो ये आप कपोल-कल्पित बातें करते हैं।
आप जो बात कर रहे हैं, आप मुझे ये बताइए कि आपके अनुसार पृथ्वी की रचना कितने वर्ष पहले की?
देखिए, Bible बताती है कि आदि में पर वचन था और आदि में परमेश्वर ने पृथ्वी, आकाश और पृथ्वी की रचना की। उत्पत्ति का पहला पुस्तक, पहला अध्याय पढ़ के देख लीजिए।
हाँ, वही वही पढ़ के ही पूछ रहे भाई आपको, वो पुस्तक दिखा के बात कर रहे हैं।
तो देखिए पूरा पूरा सुनिए सुनिए, बता रहा हूँ, जवाब दे रहा हूँ आपको, जवाब दे रहा हूँ, सुन लीजिए आशुक जी।
वर्ष बताइए, वर्ष।
क्या देखिए सुरेश चौहान जी, उस जमाने में वर्ष होता ही नहीं था। आपको इतना तो पता होना चाहिए महाराज।
हाँ, आ गए ना आप अपने औकात पे आ गए कि उस समय वर्ष नहीं होता था, तो दिन कहां से था?
एक मिनट सर, सुनिए, जवाब सुनिए, जवाब सुनिए, जवाब सुनिए, जवाब सुनिए, जवाब सुनिए, सुनिए।
उस समय बस नहीं
दिन गिनने के लिए सूरज नहीं था, दिन गिनने के लिए सूरज नहीं था,
आपको इतना बात पता होना चाहिए कि वर्ष जो है चालू हुआ है,
ये चौथा दिन में बनाया सूरज, Bible में चौथा दिन में बनाया गया
टाइम से वर्ष गिना जाता है।
तो चौथा दिन कहां से आया जब सूरज नहीं था?
सूरज को, चौथा दिन में बनाया सूरज।
कितने दिन हुआ आप बताइए, वर्ष को बने कितने दिन हुआ? वर्ष की गिनती कब होती थी? अरे एडी और बीसी का मतलब क्या होता है? सुरेश चौहान जी, आप इतने बड़े पत्रकार हैं और आप इतनी छोटी बात कर रहे हैं।
आप बिल्कुल गलत बोल रहे हैं। यहां पर हर चीज का वर्ष है, उसका युग है।
मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, गलत नहीं बोल रहा हूँ। आप एडी और बीसी का मतलब बताइए, एडी और बीसी का मतलब बताइए क्या होता है?
आपके दृष्टिकोण से, आपके दृष्टिकोण में युग नाम की गणना है,
देखिए, ईसा पूर्व और ईसा पश्चात का मतलब क्या होता है?
ये आप बोल रहे हैं, हम नहीं कहते।
ईस्वी सन को कैसे बांटा गया है?
हम क्यों कहेंगे ईसा पूर्व और ईसा पश्चात?
अरे आप तो आपके कहने से क्या फर्क पड़ने वाला है?
और कितने ईसा पूर्व, कितने ईसा पूर्व?
हमारे किताब कहता है, हमारे इतिहास कहता है, हमारे सारे स्कॉलर कहते हैं, विद्वान कहते हैं।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, कितने ईसा पूर्व? अरे आप वो उल्लू लुलिया की तरह चिल्लाइए मत, बात करिए, सुनिए। कितने ईसा पूर्व?
सुनिए, ईसा मसीह कब आए? आज से 2500 साल पहले।
उसके पहले दुनिया थी कि नहीं?
और आप कह रहे चले जाओ, चले जाओ पुराने जमाने में, बाबा आदम से भी पीछे जाओ, इतना पीछे कौन जाएगा?
उसके पहले दुनिया थी कि नहीं?
उस जमाने में ईयर और वर्ष था
दुनिया थी कि नहीं उसके पहले?
क्या दुनिया किससे पहले?
चलिए थोड़ा स्टडी करिए, तब तक जरा हमारे साथ अजगर अली जी है, हम उनके पास जाऊं उसके पहले हमारे साथ विख्यात भू वैज्ञानिक कपूर जी भी जुड़े हुए हैं। अभी थोड़ा सा लेट स्टूडियो में आए, मैं जरा उनके पास भी चलता हूं ताकि कपूर जी को पहला अवसर आज के डिबेट का मिले। हम बाकी चारों से बात कर चुके हैं। कपूर जी, आज आपने कहा था कि आप धर्म ग्रंथों को लाएंगे, हमने भी कुछ सबूत इधर पर लाए हैं, तो थोड़ा सा आपकी पहली प्रतिक्रिया कपूर जी।
देखिए, जो आधुनिक विज्ञान है ये अभी डेवलपमेंटल स्टेज पे है। जिस चंद्रमा की इन्वेस्टिगेशन, एक्सप्लोरेशन आधुनिक विज्ञान कर रहा है, जिस सूर्य की या जिस सौर मंडल की एक्सप्लोरेशन आधुनिक विज्ञान कर रहा है, या जिस यूनिवर्स की आधुनिक विज्ञान एक्सप्लोरेशन कर रहा है, ये सारी चीज़ें पहले हमारे वैदिक लिटरेचर के अंदर ये सारा काम हो चुका है। हाँ, हम इसको कहते हैं कि इनका अप्रोच हमारे से डिफरेंट है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आधुनिक विज्ञान ये तो कहता है कि चांद है। अब मैं पूछना चाहता हूँ कि जब चांद की उत्पत्ति हुई तो चांद पैदा कहाँ से हुआ? इस प्रश्न के ऊपर आधुनिक विज्ञान जो है वो साइलेंट है। भारतीय जो विज्ञान है वो क्या कहता है? वो कहता है कि चांद की उत्पत्ति धरती के किस पॉइंट से हुई, किस जगह से हुई, उस जगह को भारतीय विज्ञान स्पेसिफाई करता है। आधुनिक विज्ञान क्या कहता है कि आज से 3 अरब साल पहले, 4 अरब साल पहले धरती जो थी वो सूर्य से अलग हुई, तो धरती अकेली थी, उस वक्त चांद नहीं था। उसके बाद धरती के ऊपर मंगल ग्रह के साइज का एक बहुत बड़ा उल्का पिंड आकर स्ट्राइक करता है। धरती बहुत गर्म थी, धरती फट गई, धरती के अंदर से मैग्मा लावा निकला। वो जो लावा था फुहारे की तरह छूटा, उसका जो इकट्ठा हुआ एक गेंद वो चांद बना। और वो जो चांद था, धरती स्पिन कर रही थी तो उसका कंधा लग के चांद जो था 3 लाख किलोमीटर ऊपर आसमान में जाके स्थित होता है। अब आधुनिक विज्ञान ने ये तो कह दिया है कि धरती के अंदर से मैग्मा निकला, लावा निकला, तो उससे चांद बन गया है। अगर मैं पूछूं आधुनिक वैज्ञानिकों से, भले वो नासा है, भले वो यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, भले कोई है, कि आप बता सकते हो कि धरती का वो कौन सा पॉइंट था यहाँ पर आकर वो पत्थर टकराया, वो आज कौन से देश में किस जगह स्थित है, तो इसके बारे में आधुनिक विज्ञान जो है मौन है। मगर भारतीय विज्ञान क्या कहता है कि सौराष्ट्र जगह है, उसमें चंद्रकुंड है। वो जो चंद्रकुंड है गुजरात के अंदर प्रभास क्षेत्र में, उस जगह के ऊपर आकर वो पत्थर स्ट्राइक करता है, वहां से धरती फटती है। उस जगह से चंद्रमा के लिए जो लावा निकलता है वो चंद्रमा की जन्मभूमि है। अब उसके आगे एक और प्रश्न पैदा होता है आधुनिक विज्ञान से मैं पूछता हूं कि वो जो पत्थर आके स्ट्राइक किया था धरती पे, जिसने आगे धरती को फाड़ा था, क्या वो पत्थर जो है, क्या उस पत्थर का आपके पास कोई अवशेष है?
તકલીફ પડે સંભળાય છે
क्या उस पत्थर की कोई आपके पास निशानी है? क्या उस पत्थर को आपने कभी देखा है? तो आधुनिक विज्ञान तो एक अचंभे में पड़ जाएगा कि जो चीज़ 400 करोड़ साल पहले हुई या 300 करोड़ साल पहले हुई, उसका पत्थर की निशानी मांग रहे हैं। मगर भारतीय विज्ञान इसका जवाब देता है। वो क्या जवाब देता है कि सोमनाथ मंदिर के अंदर जो शिवलिंग है ये उस पत्थर का टुकड़ा है, वो जो पत्थर टकराया था ये उस पत्थर का हिस्सा है। हमारे यहाँ हिंदू धर्म में जब द्वादश ज्योतिर्लिंग की बात होती है तो उसमें सबसे पहला स्थान जो है सोमनाथ सौराष्ट्र। सौराष्ट्र के अंदर जो सोमनाथ है उसको पहला स्थान दिया जाता है। क्यों पहला स्थान दिया जाता है? कि चांद को पैदा करना और फिर चांद का बनना और उसके बाद धरती की आगे डेवलपमेंट होनी, धरती के ऊपर लाइफ आनी, धरती के ऊपर फिर धीरे धीरे मानव का अपीयर होना, ये सारे काम जो हैं, ये सारे काम, ये आवाज़ कहाँ से आ गई?
बोलते रहिए ना आप।
ये सारे काम जो हैं सौराष्ट्र के अंदर जो सोमनाथ का पत्थर है, आप देखते हैं कि हमारे यहाँ रुद्र अभिषेक यज्ञ होता है। वो रुद्र अभिषेक यज्ञ क्यों किया जाता है? पूछने वाला हो कि भाई एक पत्थर की पूजा क्यों की जाती है? वो सोमनाथ में जो शिवलिंग है उसकी पूजा क्यों की जाती है? आपको मालूम है इस धरती के ऊपर जो 84 लाख योनियां हैं, हम जो मानव हैं, हमारे पूर्वजों का जो डीएनए था, जो 84 लाख योनियों का जो सृष्टि धरती के ऊपर सृष्टि बसी हुई है, स्थावर और जंगम दोनों, पेड़ पौधे भी, वेजिटेबल किंगडम भी, एनिमल किंगडम भी, इन सब का डीएनए, इन सब का सनातन बीज, भगवत गीता में कहा है श्री कृष्ण जी ने कि सनातन बीज मैं हूं। वो सनातन बीज क्या है? वो डीएनए है। वो डीएनए कौन लेके आया धरती पे? वो ये शिवलिंग लेके आए, जिनको मीटियोराइट कहा जाता है, इनको उल्कापिंड कहा जाता है। इनकी इतनी इंपॉर्टेंस है कि हमारा जो डीएनए था वो धरती के अंदर डालने का काम इन्होंने किया। ये धरती के ऊपर जितने आप पक्षी देख रहे हैं, जितने पेड़ पौधे देख रहे हैं, जितने जानवर देख रहे हैं, समुद्र में जितनी मछलियां देख रहे हैं, जहां जहां धरती पे जो 84 लाख योनियां देख रहे हैं, इन सब का सनातन बीज जो डीएनए है वो लाने वाला यही शिवलिंग था। इसलिए इस शिवलिंग की, इस मीटियोराइट की हम लोग शुरू से ही, भारतीय लोग इसको शुरू से ही बड़ी मान्यता, बड़ी प्राण प्रतिष्ठा देते आ रहे हैं। आज की डेट में जो साइंटिस्ट हैं उनके पास मीटियोराइट्स जो हैं, मीटियोराइट्स का इन्वेस्टिगेशन करने के बाद अगर आप गूगल पे देखेंगे मीटियोराइट जीन बैंक, उन्होंने ये बात मानी है कि मीटियोराइट के माध्यम से ये जो जीन बैंक है, ये जो आदमी है या दूसरे प्राणी है, इनका डीएनए आया है।
अब एक मिनट, एक मिनट, आप अब जो हमारे साथ क्रिश्चियन कॉलर है SM Kumar, आपने पूछा था कैसे उत्पत्ति हुई, उसका पूरा इन्होंने उदाहरण दिया और ये एक विख्यात, विश्व विख्यात वैज्ञानिक है जो भारतीय दर्शन, हिंदू दर्शन के अनुसार, विज्ञान के अनुसार इस बात को कह रहे। आप अपनी बात बोलिए, अभी आप अपनी बोलिए कि आपने आपके मान्यता के अनुसार कैसे चंद्र तैयार हुआ, बोलिए। उनका आवाज दीजिए, इतना चिल्लाइए मत, तो माइक आवाज नहीं ले रहा है।
कपूर साहब का विचार और कपूर साहब का विवेचना बिल्कुल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अलग है, भिन्न है, मैच ही नहीं करता है।
कैसे? तो विज्ञान दृष्टिकोण अपना बताइए।
आप मैं बताता हूँ, देखिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने तो धर्म, विज्ञान को छोड़ के धर्म में घुस गए इन्होंने।
हाँ, आप अपना बताइए ना, आप अपना रिलीजन बताइए।
अच्छा ठीक है, बताता हूँ।
हाँ,
देखिए क्या Bible ऐसे जिक्र करती है कि जब आदि में परमेश्वर ने ज्योति और अंधियारे को अलग किया, उजियाले को दिन कहा, अंधियारे को रात कहा। उसके बाद Bible बताती है,
अच्छा, मतलब आपका आपका कहना है, एक मिनट, एक मिनट, सवाल भी पूछ लूं ताकि समाधान हो जाए। आपका कहना है कि अंधेरे को और उजाले को, दीपक को अलग किया।
जी जी पूछिए। देखिए क्या है कि जब शुरू शुरू में चारों तरफ अंधियारा ही था, Bible बताती है कि दुनिया में शुरू में चारों तरफ अंधियारा था और परमेश्वर की आत्मा जल के ऊपर मंडला रही थी।
हाँ हाँ हाँ,
तो परमेश्वर ने क्या किया, उजियाले को अंधियारे से अलग किया और उजियाले को दिन कहा, अंधियारे को रात कहा। उसके बाद Bible बताती है कि परमेश्वर ने क्या किया, दो बड़ी ज्योतियां बनाई, उसमें से एक ज्योति है जो छोटी ज्योति जो रात पर प्रभुता करने के लिए बनाया, और एक बड़ी ज्योति जो दिन पर प्रभुता करने के लिए बनाया।
अच्छा
तो जो रात को जो प्रभुता करती है वही चंद्रमा है, जिसको परमेश्वर ने स्वयं बनाया है अपने हाथों से।
अच्छा, ठीक है ठीक है ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
तो सोचिए कि Bible बताती कि परमेश्वर कितना महान है कि इतना बड़ा चंद्रमा को बनाया, इतना बड़ा सूरज को बनाया।
ठीक है ठीक है ठीक है, महानता थोड़ी बाद में, थोड़ी, एक मिनट, अरे रुको ना भाई, ब्रेक भी लगाओ। विज्ञान ये कहता है और हिंदू धर्म भी ये मानता है, चंद्रमा का अपना लाइट नहीं है, ये सूरज के लाइट को परावर्तित करता है। और आप कह रहे हैं कि वो भी एक छोटी ज्योति है, तो अगर वो एक छोटी ज्योति है तो फिर वो तो सेल्फ लाइटिंग हो गई,
रिफ्लेक्शन है। देखिए उसका जवाब मैं दूंगा, आप सवाल पूछे मैं जवाब दूंगा।
हो गया। जब मेरा तो प्रश्न हो गया, मैं तो अज्ञानी व्यक्ति हूं, आप तो महान ज्ञानी हैं।
अरे आप कैसे अज्ञानी है, आप इतना बड़ा पत्रकार है, इतना बड़ा आपका नाम है, ऐसे कैसे कह सकते हैं आप?
हाँ आप, हाँ आप बोलिए ना, बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए कि आप अगर Bible के अनुसार चंद्रमा एक ज्योति है छोटी और सूरज बड़ी ज्योति है, तो चंद्रमा तो ज्योति है ही नहीं, वो तो केवल मिररिंग का काम कर रहे हैं।
हाँ हाँ, क्या देखिए क्या है, वो ज्योति का काम कैसे करता है? ज्योति का काम इस तरीके से करता है कि सूरज का प्रकाश जब उस पर आता है तो रिफ्लेक्ट होकर धरती पर भेजता है।
आपने कहा दो ज्योति बने, अपनी मन की बात मत जोड़िए, मन की बात नहीं जोड़िए, मन की बात नहीं जोड़िए, वो केवल मोदी जी करते हैं।
सुनिए तो देखिए, ज्योति आप कैसे भी जलाइए, आप ज्योति किस, सुनिए
आपको केवल Bible का विश्लेषण करना है।
सुरेश चौहान जी सुनिए, ये परमेश्वर और Bible का तकनीकी है।
हाँ
परमेश्वर ने बनाया, वो ऑलरेडी एक बहुत बड़ा टेक्नीशियन है, बहुत बड़ा वैज्ञानिक है। परमेश्वर ने इस तरीके से बनाया कि चंद्रमा से प्रकाश धरती तक कैसे जाए, तो रिफ्लेक्शन के माध्यम से बनाया। वहां पर भी वो ज्योति का काम कर रहा है।
हाँ हाँ हाँ, आप गलत कोट, आप मुझे नंबर बताइए, आप नंबर बताइए, Bible का किस नंबर में आप बात कर रहे हैं, बोलिए, आप बोलिए।
नहीं नहीं, गलत नहीं। आप प्रकाश देखिए, सुनिए, मैं आपके माध्यम से प्रकाश फैला रहा हूं। मान लीजिए मेरे पास प्रकाश है और मैं आपके माध्यम से दूसरे के जीवन में प्रकाश फैला रहा हूं, तो आप ही एक ज्योति बने।
हाँ, किसी के माध्यम से प्रकाश फैलाना और उसको ज्योति कहना, इन दोनों में फर्क है।
अरे तो आप ही ज्योति हो गए ना, अरे आप ही तो ज्योति हो गए।
अच्छा, एक हो गया।
इसको पूछिए।
चलिए Mahendra Pal Arya जी, Mahendra Pal Arya जी कुछ कहना चाह रहे, जरा उनको आवाज दीजिए।
मैं कहना ये चाहता हूं कि अंधेरे से प्रकाश को अलग करना पड़ेगा कि प्रकाश करने से अंधेरा अपने आप अलग होगा?
<laughs>
पहले जब सृष्टि की रचना हुई तो उस समय अंधेरा उजियाला एक ही साथ था, तो उसको अलग किया
कितनी भी, अरे चुप हो जा, चुप हो, अपने आप तक सुनाओ, चुप हो।
और बोला उजाला हो, उजाला हो गया।
परमात्मा का आत्मा मंडरा रहा था।
बोला दिन हो, दिन हो गया। परमेश्वर जो बोलते गया होता गया।
मंडराना का क्या मतलब हुआ?
अरे भाई, प्रश्नों के उत्तर दो ना आप। देखो, यहाँ हम कोई किसी को कम दिखाने के लिए थोड़ी बैठे, हम तो आपको सम्मान दे रहे।
आप बोलिए। अच्छा बोलिए।
आप इतने कम हो यहाँ पर भारत में, फिर भी आपको दो दो जगह लोगों को बिठाया है। हाँ, प्रश्नों का उत्तर दीजिए, चिल्लाइए मत, चिढ़िए मत। हाँ बोलिए Mahendra Pal Arya जी, आपका प्रश्न क्या है?
नहीं चिढ़ेंगे, नहीं चिढ़ेंगे।
<clears throat> मैं ये कह रहा हूं, अंधेरे को दूर करना पड़ेगा, प्रकाश को अंधेरे में अगर मोमबत्ती जलाए अंधेरा अपने आप दूर हो जाएगा। अंधेरे को दूर करना ये क्यों और कैसा संभव होगा? पहली बात।
देखिए,
दूसरी बात ये है कि सूर्य को बनाया चौथा दिन में, तो सूर्य बनाए बिना चौथा दिन का गिनती कैसे हुई? चौथा दिन को कैसे जान पाए? हुलुलुया
सुनिए, आप तो बार बार पहले हालेलुया बोल के जो मजाक उड़ा रहे हैं, कीजिए हालेलुया मजाक मत उड़ाइए, हालेलुया, ठीक है।
हुलुलुया है या हलुलुया है, वो चौथा दिन गिना कैसे, किस चीज से गिना है बिना प्रकाश का? और जिसकी आत्मा मंडरा रहा, जिसकी आत्मा मंडरा रहा हो, आत्मा मंडराने का क्या मतलब है?
आपने Bible पढ़ा जरूर है, लेकिन आपका Bible का ज्ञान नहीं आपके पास।
छटपटाने, छटपटाना, छटपटाना, मंडराना माने छटपटाना। तो जिसकी आत्मा छटपटाती हो वो कोई परमेश्वर होगा, वो ईश्वर हो सकता है, सृष्टि के रचनाकार हो सकता है।
नहीं नहीं, मंडलाना और छटपटाना अलग है। आपका ये बात बिल्कुल गलत है। छटपटाना अलग है, मंडलाना अलग है। मंडलाना का मतलब होता है कि घूम रहे हैं, टहल रहे हैं।
हाँ वही, चलो वही टहलना ही मान लेते हैं। जो परमात्मा टहल रहे हैं क्या कोई अदन के वाटिका में?
अरे अरे आप कह रहे छटपटाना, बिल्कुल आप अर्थ का अनर्थ कर दे रहे बोल बोल के।
कुछ बोलेंगे?
अब उस परमात्मा को ये
ये बोल रहे पर
सुनिए, अब आपका जवाब देने दीजिए।
फल खाया वो पता नहीं लगा, वो चिल्ला रहा जा करके, आदम कहाँ हो?
एक मिनट सर, आर्य साहब जवाब सुन लीजिए, जवाब सुनिए आर्य साहब।
बोला I am here, I am here.
आपने कहा कि चौथा दिन कैसे हो गया बिना सूरज के दिन?
वो परमात्मा को पता नहीं। मैं ये पूछ रहा हूँ, ये जो तुम्हारा Bible है, इसी Bible की उत्पत्ति विषय से ही मैं पढ़ के सुनाया मेरे भाई।
अरे जवाब सुन लो सर, जवाब सुनो। आपने बोला कि चौथा दिन कैसे हो गया, आप तो उसका जवाब तो लीजिए बिना सूरज के। आप एक बात बताइए, सूरज अगर धरती पर नहीं उगता है, कई दिन तक नहीं दिखाई देता है, या जिस देश में सूरज दिखाई नहीं देता है तो वहां इसका मतलब दिन नहीं होता है, वहां दिन नहीं गिना जाता है। कौन सा ज्ञान ले रखे आपने कि आपको इतना नहीं पता सूरज उगे या ना उगे दिन की गिनती होगी, चाहे चंद्रमा उगे ना उगे रात की गिनती होगी।
सूरज दिखाई नहीं देता ऐसी जगह नहीं है कहीं। सूरज दिखाई भले ही हमें ना दे, लेकिन सूरज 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 ना आया हो ऐसा संभव ही नहीं है।
तो आपका जो थियोलॉजी का फार्मूला है ना, ये सही नहीं है।
नहीं तो आपका Bible कहाँ सही है? Bible कहाँ सही उतर रहा है?
अरे वो तो सही है, आप समझने वाला व्यक्ति सही नहीं है महाराज।
एक दिन हुआ, एक दिन हुआ, फिर 2 दिन हुआ, फिर 3 दिन हुआ, फिर 4 दिन हुआ, फिर 5 दिन हुआ, फिर 6 दिन हुआ, फिर 7 दिन।
आर्य साहब, आपका समझने का सही नहीं है, आपका समझ नहीं पा रहे उसको।
ये दिन
Bible तो सही है, आपका जवाब मैंने दिया
ऐसा है।
कैसा होता है?
ना। आप बताइए, आप बोल रहे हैं कि बिना सूरज के दिन कैसे हो गया, तो बिना सूरज के दिन ऐसा ही होता है।
आप एक मिनट, एक मिनट, अभी थोड़ा कुछ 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 मुद्दे, कुछ कुछ मुद्दे, अरे भाई ऐसा है ना, एक मिनट, एक मिनट, कुछ मुद्दे दर्शकों पे भी छोड़ते हैं, हम नहीं उस पर कुछ कर रहे।
जिस देश में सूरज नहीं निकलता है क्या उस देश में दिन नहीं होता?
मैं कभी नहीं कहता कि ये सही है गलत है, दर्शक होशियार होता ही करेंगे। अब जो आपका यस कुमार, एम कुमार है ना, आपका नाम क्या है एम का?
M Kumar javelin, Mahendra Kumar javelin,
तो महेंद्र कुमार का इंग्लिश कैसे होगा, क्या ट्रांसलेशन होगा महेंद्र कुमार का?
MAHENDER।
नहीं, वो तो स्पेलिंग हुआ, ट्रांसलेशन क्या होगा?
अरे ट्रांसलेशन महेंद्र ही होगा।
महेंद्र का अर्थ क्या होगा?
महेंद्र होगा। तो गॉड का, एक मिनट एक मिनट, तो गॉड का आप परमेश्वर कैसे कह रहे हैं?
अर्थ
Bible में तो गॉड कहा गया है, तो उसका परमेश्वर कैसा कह रहे हैं?
देखिए, अच्छा सुनिए, उसका भी जवाब है।
हाँ हाँ
सुनिए सुनिए, आप जैसे मान लीजिए आप पानी पीते हैं और पानी को आप अंग्रेजी में वाटर क्यों कहते हैं?
हाँ हाँ,
क्यों कहते हैं वाटर पानी को अंग्रेजी में?
बोलिए ना, बोलिए ना, बोलिए ना, वो तो भाषा है।
उसी प्रकार से गॉड जो है परमेश्वर है, उसी का इंग्लिश में नाम गॉड है।
हाँ हाँ, ये दोनों एक ही है।
एक ही है,
हमें तो स्वीकार है, हमें तो नीर कहिए, पानी कहिए, वाटर कहिए, हाँ, लेकिन लेकिन परमेश्वर
हमको भी स्वीकार है। हमको गंगा कहिए, चाहे पानी कहिए, जल कहिए,
वैदिक शब्द है। आपको इससे बाहर निकाल देंगे अगर
आप वैदिक में बोलिए
मैं
परमेश्वर कहेंगे तो।
तभी मुझे स्वीकार है, आप वैदिक में बोलिए तभी
चौहान साहब 1 मिनट आपका समय
हाँ बोलिए
स्वीकार है।
चाहूंगा।
बोलिए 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 महेंद्र पाल आर्य जी।
परमेश्वर हमारा जो परमात्मा है वो यहोवा नहीं है, वो परमेश्वर नहीं है।
हाँ
कुमारी महिला के संतान बना दे वो परमेश्वर है, वो यहोवा है।
हाँ बिल्कुल,
कुमारी महिला बिना पुरुषों से मिले संतान बना दे वो है Bible का यहोवा।
लेकिन हमारा परमात्मा ऐसा अवैज्ञानिक काम नहीं करेगा, सृष्टि नियम विरुद्ध काम नहीं करेगा, मानवता विरुद्ध काम नहीं है परमात्मा का।
सुनिए, मैं आपको जवाब देता हूँ आर्य साहब, सुन लीजिए जवाब इसके ऊपर। एक कहावत है आर्य साहब कि तो हंसे चलनी भी हंसे जिसमें 72 छेद।
कैसे दोनों एक हो जाएगा?
आप अपने गिरबान में झांक के देखिए कि आप में कितनी कुंवारियां प्रेग्नेंट हुई हैं और कितने जन्म दिए हैं।
अरे एक सामने आकर के मुकाबला कर अगर हिम्मत है तो। परमेश्वर तो उसको माना है ना जो
अरे भाई,
आप खुद का गिरबान में झांकिए
मरियम की कुंवारी अवस्था में संतान जन्म दे दिया फूक मार करके।
कि आपके भी धर्म ग्रंथ में ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं। आप
हमारे यहाँ
ऐसा
बुराई क्यों करते हैं किसी का?
कोई अवैज्ञानिक चीज नहीं है, कोई आप लोगों ने घुसाड़ी हुई चीज को हम मानते नहीं है।
एक भी कोई भी एक प्रमाण नहीं दे सकता। मैं चुनौती दे रहा हूं और ये सुदर्शन न्यूज चैनल में ही बैठ करके
छेड़ रहे वो,
अब हम यहाँ
करेंगे।
बताइए किस
आप
खड़ा होकर मैं सुरेश चौहान के कहता हूं, मेरे धर्म में कोई अवैज्ञानिक चीज नहीं है।
तरीके से बुराई कर रहे हैं
अगर है, किसी ने
सुदर्शन न्यूज चैनल में बैठ करके करेंगे मुकाबला।
सबको।
घुसाड़ी है तो मेरा धर्म उसको नकारने की छूट देता है पूरा।
देखिए सुरेश साहब सुनिए,
अभी मैं आपके पास आता हूं, आप है ना, क्या आप आर्गुमेंट ज्यादा कर रहे हैं तथ्य देने के बजाय। आप तथ्य दे दीजिए, बात खत्म, बाकी छोड़ दीजिए। आप कहिए हम ऐसा मानते हैं, जैसे आपके पहले दीपक जी थे, उन्होंने कहा भाई जो भी हो मैं ऐसा मानता हूं, तो उन्होंने आस्था की बात कर ली।
अरे नहीं, उन्होंने बोला यहोवा ने कुंवारी को प्रेग्नेंट कर दिया, उन्होंने जवाब दिया।
आप तर्कों की बात करिए।
देखिए
अभी हमारे साथ भाई आप है ना थोड़ा मुसलमान पे अन्याय भी करे, सैयद असगर अली इतने देर से बैठे और फिर कहेंगे कि हमको बोलने नहीं दिया, अभी कार्यक्रम समाप्त भी करना है, तो जरा सैयद असगर अली वाला नंबर ले लेते हैं।
ठीक है, बोलिए।
सैयद असगर अली जी, जैसे यहाँ पर वैज्ञानिक कपूर जी ने पूरा विश्लेषण करके बताया कि कैसे बना चंद्रमा, इस्लाम के अनुसार चंद्रमा कैसे बना।
Quran के अंदर इस बात का जिक्र है 21.30 के अंदर, क्या इनकार करने वाले नहीं देखते कि आकाश और पृथ्वी प्रारंभ में एक देह थे, फिर उसको छिटका के अलग अलग कर दिया, और फिर सूरज के चांद और सूरज के लिए अल्लाह ताला Quran के अंदर फरमाता है सूरह नूह के अंदर, वजाल अल कमरा फीहिन्ना नूरन वजाल शम्सा सिराजा, कि हमने चांद को नूर बनाया और सूरज को दीपक बनाया, यानी कि वो उसके रिफ्लेक्शन से चमकता है, ना कि उसकी कोई अपनी ज्योति होती है। चांद ठंडा है, लोग उस पर जाकर चहलकदमी आकर जाकर देख रहे हैं। इसी तरह Quran के अंदर इस बात का भी जिक्र किया गया कि तुम आकाश में बहुत दूर तक जा सकते हो, दूसरे गिरोह तक भी जा सकते हो, मगर शक्ति और वेग के जरिए से। वेग होना चाहिए, ऊर्जा होनी चाहिए, उसके जरिए से तुम दूसरे गिरोह तक जा सकते हो। क्या अब भी तुम अपने प्रभु के वरदानों को झुटलाओगे? तो ये दुनिया ने देखा, लगभग 12 लोग अब तक जो है चांद चंद्रमा पर जा चुके हैं, और हम ये समझते हैं कि और गिरह पर भी जाना संभव होगा।
एक भी मुसलमान नहीं है उसमें, एक भी मुसलमान नहीं है।
जी नहीं, वो ये हम मानते हैं एक भी मुसलमान नहीं है, लेकिन हमारा
मतलब चांद मानने वाले, हालांकि हम चांद नहीं मानते। मैं एक कार्टून दिखाता हूं, एक कार्टून दिखाता हूं, ये लोग मजाक में लीजिए इसको, ये किसी का अपमान नहीं।
भाई हाँ
जरा कार्टून दिखाइए कि जब चंद्रमा पर वैज्ञानिक जाने लगे तो वहां से ये कहते हुए कि भाई ये तो वक्फ बोर्ड का, ये नहीं।
हाँ सुनिए, मेरी बात सुनिए। सुरेश जी, आवाज आ रही है आपको?
एक मिनट, एक मिनट जरा आपके, हाँ ये देखिए जरा होल्ड करिए, होल्ड करिए। ये लोग मजाक उड़ा, ये कह रहे हैं कि चांद की जमीन वक्फ की मिल्कियत है और ये पत्थर मारा जा रहा है कश्मीर की तरह,
हाँ ये तो देखो मत, सब सृष्टि के रचयिता का है, चांद भी, सूरज भी, तारे भी, सब सृष्टि के रचयिता का है, किसी का नहीं है।
तो ये तो वक्फ का हो गया, नहीं तो वक्फ का हो गया।
इनको गिरण भी पड़ता है। नहीं, वो जो कुछ भी कार्टून बनाया वो जाने। अब दूसरी बात आप समझ लीजिए, ईश्वर का नियम यह है, प्रभु का नियम यह है कि वो धरती का स्वामित्व उसको देता है जो उसको चला सकता है, जो उसको चला सकता है।
हाँ हाँ, आपने जो कहा ना, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, औरंगजेब ने, सुनिए ना, सुनिए, आप भी शुरू हो जाते हैं तो रुकते नहीं है।
अब पहले बात तो पूरी
सुनिए, औरंगजेब ने जब भी मथुरा या काशी या अन्य कई मंदिर तोड़े तो उसने ये कहा ये समूची धरती अल्लाह की है और किसी बूथ को वहां रहने नहीं देंगे।
जी।
आप उसको दोहरा रहे हैं ऐसा कह के,
दूसरी बात आप समझ लीजिए, आज का टॉपिक औरंगजेब नहीं है, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उसकी तो कोई प्रतिमा नहीं है।
आप उसके शब्द का उपयोग, आप उसके शब्द का उपयोग कर रहे हैं।
आप सुन लीजिए, पहले बात सुन लीजिए। नहीं, ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं है, ये हिंदू धर्म में भी कह रखा है। आप बात सुनिए, पहले समझिए बात को। बात में ये कहना चाह रहा हूं कि प्रभु अपनी धरती का स्वामित्व, अपने चंद्रमा सूरज का स्वामित्व उसी को प्रदान करता है जो उसको संभाल सकता है।
हाँ,
इसमें मुसलमान होना, हिंदू होना, सिख होना, ईसाई होना जरूरी नहीं है। किसी भी घर में अगर 4 बच्चे होते हैं तो घर का सिस्टम वही बेटा चलाता है जो योग्य होता है।
बच्चे चार ही होंगे, कम नहीं होंगे।
भाई
तीसरे नंबर का बेटा हो,
बच्चे होने का उदाहरण भी चार का ही दोगे।
अल्लाह को नहीं माना है। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम
अरे भाई दो का दे दो, बच्चे होने का उदाहरण तो कम से कम दो दे दो।
4 हो तो 5 हो, नहीं, अरे भाई बड़ा बेटा इस लायक नहीं है तो मजमा
दीनन, अल्लाह ने तो किसी और को माना ही नहीं।
जरा दोनों को आगे
उस घर के निजाम को
आप कैसे कह सकते हैं अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने किसी और को नहीं माना, एक ही दीन है जिसका नाम इस्लाम है।
करिए ताकि हम जरा विषय को जल्दी से समाप्त कर सके।
इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम।
बेशक
आप सबको कैसे कह रहे हैं?
चलिए हम उस पर बात में बात है। एक मिनट, हम आज दिन की बात करने नहीं आए, हम चंद्रमा की बात करने आए।
धर्म एक ही है, ईश्वर एक ही है,
तो चंद्रमा
हम चंद्रमा की बात
धर्म एक ही है।
तो ये माने कहाँ है ये चंद्रमा?
करने आए हैं।
ये तो जब बता रहे कि यह आकाश में
Mahendra Pal Arya जी, ईश्वर एक ही है, धर्म
हम आज
जा करके देख आए,
एक ही है।
उस पे बात करने नहीं आए हैं।
आकाश में जाना
एक मिनट, आज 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 आज
हाँ नहीं, वो बोल रहे थे ना
संभव क्यों और कैसे हुआ बिना ऑक्सीजन का?
एक मिनट, दोनों चंद्रमा पर आने वाली बात आज हो रही है।
महेंद्र जी।
हम कल भी इस एपिसोड को कंटिन्यू करेंगे क्योंकि बात पूरी होनी चाहिए। मैं सबका इंटरनेट ठीक ठाक रहे ये अपेक्षा करता हूँ। जरा पूरा लीजिए सबको। मैं कपूर जी क्योंकि लेट आए हैं इसलिए उनको ज़्यादा अवसर नहीं मिल पाया। कपूर जी, ये जो सारी बातचीत हो रही थी उसमें कुछ आप ऐड ऑन करना चाहेंगे या कल बात करेंगे?
आपको मालूम है कि कुछ दिनों के बाद हम आदित्य यान भी भेज रहे हैं।
हाँ, हम सूरज पर भेज रहे हैं।
हाँ, और उसके बाद गगनयान की भी तैयारी है। अब मैं इस विषय में एक महत्वपूर्ण जानकारी सब लोगों के साथ साझा करना चाहता हूँ।
ये जितना हम लोग वेस्टर्न तरीके से काम कर रहे हैं कि चंद्रयान, आदित्ययान या गगनयान, इन्होंने जितना भी जाके वहाँ इन्वेस्टिगेशन करके जितना भी डाटा हमें देना है और उस डाटा को प्रोसेस करने के बाद जिन कंक्लूजन्स के ऊपर हमने पहुँचना है, उसमें जितना समय, जितना पैसा, जितना एनर्जी वेस्ट होने जा रही है। हमारा वेद देखिए, मॉडर्न साइंस अभी जो करंट सोलर सिस्टम है इसको इन्वेस्टिगेट करने की बात कर रहा है, मगर हमारा वेद क्या कहता है कि ऐसा ही सोलर सिस्टम पिछले कल्प में भी था।
हाँ
अब हमारे पास यहाँ वेद के अंदर एक ऋत सूक्त आता है। ऋत सूक्त क्या कहता है कि जो
हाँ, थोड़ा इनको फुल स्क्रीन लीजिए ताकि ये दिखा सके लोगों को। हाँ, साथ साथ में जो सूक्ते बोल रहे हैं इसको भी दिखाइए। हाँ
इस वक्त धरती है, इस वक्त सूरज है, इस वक्त चांद है, आधुनिक विज्ञान सिर्फ इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। अगर मैं आज आधुनिक वैज्ञानिकों से ये पूछूं कि क्या ऐसा ही सोलर सिस्टम, ऐसा ही चांद, ऐसी ही धरती, ऐसा ही सूरज पहले था, तो वो कहेंगे कि हमारे इंस्ट्रूमेंट तो जो आधुनिक सूरज है उसको ही देख पा रहे हैं।
हाँ,
मगर वेद का ऋत सूक्त क्या कहता है कि पिछले कल्प में भी ऐसा ही सूरज था, ऐसी ही पृथ्वी थी, ऐसा ही चांद था। और इसके थोड़ा और आगे चलिए, एक हमारे पास श्री सूक्त आता है। वो क्या कहता है? वो कहता है कि ए लक्ष्मी, तेरे जो चार बेटे हैं, आनंद, कर्दम, श्वीद और चिक्रीत, जो इस कल्प में हैं, पिछले कल्प में भी यही चार बेटे जो थे इस कल्प में देवता हैं, पिछले कल्प में ऋषि थे। हमारा वेद जो है पिछले कल्प की भी बात करता है। अगर आप गूगल पे ऊपर एक बात लिखें, लिस्ट ऑफ कल्पास, कि कल्पों की सूची, तो आपको पूरे के पूरे पिछले 20 कल्पों की सूची मिल जाएगी और आने वाले 20 कल्पों की भी सूची मिल जाएगी। आपको मालूम होगा कि ये जो धरती है इसकी एक लाइफ है, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद ये लाइफ, ये धरती खत्म हो जाती है। ये जो सूर्य है इसके अंदर जो न्यूक्लियर फ्यूजन हो रही है, इसका मसाला भी एक दिन जैसे अनार का मसाला खत्म हो जाता है, अनार फट जाता है। ये सूर्य की भी लाइफ है, चांद की भी लाइफ है, धरती की भी लाइफ है। ये पूरा सोलर सिस्टम जो है, सौर मंडल है, इसकी एक फिक्स लाइफ है। वो जो फिक्स लाइफ है उसके बारे में हिंदू धर्म, भारतीय धर्म जो है वो स्पेसिफिक है।
प्रलय।
किसी से पूछो आधुनिक वैज्ञानिकों से, अब देखिए हमने पूछा, ये एक जेम्स ई लवलॉक हैं, नोबेल लॉरिएट हैं। जब मंगल के ऊपर अमेरिका ने अपना भेजना था मिशन, तो उस टीम का कि वहाँ पे जाके क्या करेंगे, कौन से एक्सपेरिमेंट करेंगे, उस टीम का वो हेड था। उस जेम्स ई लवलॉक के साथ मेरी कॉरेस्पॉन्डेंस हुई है नोबेल लॉरिएट के साथ। हमने उनसे प्रश्न पूछा कि बताइए कि धरती जो है ये सजीव है कि निर्जीव है। अब सारा आधुनिक विज्ञान जो था ये कहता था धरती निर्जीव है। जेम्स ई लवलॉक ने पहली बार ये मुद्दा उठाया कि धरती निर्जीव नहीं है, धरती सजीव है।
यही तो हम कह रहे हैं।
अब उसके आगे हमने जेम्स ई लवलॉक को नोबेल लॉरिएट को एक ईमेल लिखा।
और हाँ हाँ
हमने कहा मेरे वेद में, अथर्ववेद में भूमि सूक्त है, भूमि सूक्त भी कहता है सजीव है। अब बताइए कि every living organism has got 3 organs, body, mind and soul.
Yes।
अब ये बताइए कि इस धरती का जो नियंत्रण है, इसकी आत्मा जो है वो कहाँ पे है? उसके बारे में वो क्या लिखता है, कहता है that is under investigation. मैं क्या you are investigated. मेरा वेद क्या कहता है?
हाँ।
मेरे वेद का भूमि सूक्त का 8वां मंत्र कहता है यस्या हृदयम परमे व्योमन सत्येनावृतम अमृतम पृथ्व्या। यस्या हृदयम, जिसका हृदय परमे व्योमन, परम व्योम, परम व्योम क्या है? ये यूनिवर्स है, इसका जो फिजिकल स्काई है, इसके बियॉन्ड स्पिरिचुअल स्काई है, ये व्योम है, वो परम व्योम है।
हाँ।
वो परम व्योम में, स्पिरिचुअल स्काई में यस्या हृदयम परमे व्योमन सत्येन आवृतम, सत्य से ढका हुआ, डिवाइन लाइट से ढका हुआ, अमृतम, वो जो अमृत पुंज है जिसको भगवत गीता में घन परमेश्वर कहा गया, वो जो सातवें आसमान में अमृत पुंज है वो इसका हार्ट बीट है। वहां से नियंत्रण इस धरती का चल रहा है। जैसे किसी आदमी का ECG down हो जाता है तो कहते हैं आदमी मर गया, तो इसका जो हार्ट बीट है वो अमृत पुंज से नियंत्रित है। ये धरती जिंदा है और धरती का हार्ट बीट वहां पे है।
बिल्कुल।
इतनी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन।
अभी मैं आपको बहुत अच्छा रखा है ये जो, या अभी हमारे पास ये एम कुमार जी ना, वो कह रहे थे कि पृथ्वी को भी जान है, ऐसा ये हिंदू बोल देते हैं, बकवास करते। थोड़ी देर पहले चिल्ला कर बोल रहे थे, उनका उत्तर यहाँ अभी दिया गया है। मैं जरा सभी दर्शकों से आग्रह करता हूँ, हमने बहुत स्टडी करके, नहीं मैंने देखिए आज इतने पन्ने लगाए थे, ये सारे हिंदू धर्म ग्रंथों में चंद्रमा के उल्लेख के पन्ने हैं और यहाँ पर सभी रखे हैं। मैंने सारे वेद रखे हैं, मैंने वेद रखे हैं, साथ साथ में मैंने रामायण भी लाई थी, गीता भी लाई थी, Quran भी लाई थी। हालांकि Quran वाले हमारे साथ जुड़े। मैं चाहता हूं कि ऐसी तैयारी करके कल सारे प्रतिनिधि आए और हम, मुझे लगता है आज की बातचीत में मुझे लगा कि हम Bible वालों के साथ एक अलग सीरीज करेंगे। कल हम Quran पर ही थोड़ा आगे बढ़ते हैं ताकि Mahendra Pal Arya जी और जो दूसरे विद्वान इस्लाम के हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम उनके साथ ज़्यादा बात करें और दोनों ईसाई स्कॉलर जो है उन मित्रों को जब वो सीरीज उनके ऊपर चालू करेंगे तब बात करेंगे। कल के एपिसोड में हम हमारे साथ जो मुस्लिम स्कॉलर है वो हमारे साथ Mahendra Pal Arya जी और सूर्य प्रकाश जी के साथ बातचीत को आगे बढ़ेंगे ताकि इनको अधिक विश्लेषण करने का समय मिल सके। आज आप सभी का धन्यवाद। कल फिर मिलते हैं इसी सीरीज पर कि आखिर चंद्रमा पर किसका अधिकार है या किसका दावा धार्मिक ग्रंथों के आधार पर सही है, वैज्ञानिक प्रूफ के आधार पर सही है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।